पहला हॉट सीन आता है एपिसोड वन में four minutes and forty eight seconds पे Donna Munshi का एक पैशनेट इंटीमेटेड सीन दिखाया गया है। So hey guys welcome back to my channel. So आज मैं आपके लिए Jabran Part 2 के बारे में रिव्यू और hot scenes के टाइमिंग के बारे में डिटेल आपको बताने वाला हूँ। सो hot scenes के ऊपर जाने से पहले हम Castline के बारे में जानेंगे। सो पार्ट वन की तरह सब कास्ट सेम ही है। So let's come upon इस मेन कंटेंट वो है hot scenes के टाइमिंग के ऊपर। पहला आता है एपिसोड वन में four minutes and forty eight seconds पे Donna Munshi का एक पैशनेट इंटीमेटेड सीन दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड वन में ten minutes and forty four seconds पे Donna Munshi का एक पैशनेट इंटीमेटेड सीन दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड वन में sixteen minutes and thirty nine seconds पे माही खान का एक passionate kissing scene and bedroom scene force type में दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड वन में twenty seven minutes and zero five seconds पे Donna Munshi का एक passionated kissing scene and bedroom scene दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड टू में two minutes and forty six seconds पे माही खान का एक passionate kissing scene and bedroom scene दिखाया गया है। नेक्स्ट आता है एपिसोड टू में eleven minutes and forty two seconds पे एक कपल का एक passionated kissing scene and bedroom scene दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड थ्री में one minute and fourteen seconds पे Donna Munshi का एक पैशनेटेड इंटीमेटेड सीन दिखाया गया। और लास्ट आता है एपिसोड थ्री में sixteen minutes and fifty two seconds पे Donna Munshi का एक passionated kissing scene and bedroom scene दिखाया गया। So let's come upon its detail. ये रिलीज हुई थी सिक्स ऑफ दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू को। इसकी टोटल एपिसोड तीन है। इसकी स्टाइल एटीन प्लस ड्रामा और चीटिंग में आती है। इसका O T T platform Ullu है। इसकी लैंग्वेज ऑफ ओरिजिन हिंदी है और इसकी average length twenty to thirty minutes पर डिफर करती है। इसके I M D B rating five point seven है out of ten. So let's come upon its basic story line. तो इसमें Donna Munshi का जो हस्बैंड होता है वो उसे एक सेक्स टाइप टॉय की तरह यूज कर रहा होता है और उसी दौरान उसकी भाभी को वो बता देती है सब कुछ Donna Munshi की एक लड़का आता है अलग भेस में और मेरे साथ सेक्स करके चला जाता है। तो इसी मिक्स फीलिंग के साथ वो बोलती है कि अब तुम्हारी जगह मैं सोती हूँ और देखती हूँ और तुम आकर उसको पीछे से मार दो। जब वो आता है और उसके भाभी के साथ इंटीमेटेड सीन कर रहा होता है तब वो बहुत घबरा जाता है क्योंकि उसके हाथ में चाकू रहता है। तो घबराने के बाद वो अपनी भाभी को वहीं पर छोड़कर सब कुछ करने देती है। बाद में वो बहुत ही रिग्रेट करती है। उसके दरमियान नेक्स्ट पार्ट में ऐसा दिखाया गया कि वो फिर से आता है, भाभी के साथ इंटीमेट होता है, पर वो उस उस टाइम पे उसको थोड़ा बहुत पता चल जाता है कि नहीं ये अपना पति ही होगा शायद से। और दूसरे दिन उसके बैग में वो सारे कपड़े या सारे जो क्लोथिंग्स होती है वो सब कुछ मिल जाते हैं। इसी मिक्स फीलिंग के साथ वो पार्ट वहाँ पर ख़त्म हो जाता है। तो उसको पूरा जो पिक्चर है वो क्लियर हो जाता है कि उसका पति उसके साथ सब कुछ कर रहा होता है और वो अपने भाभी के साथ भी इंटीमेट हो रहा होता है। इसलिए वो एक दिन ऐसा प्लान करती है कि अपने बा जो हस्बैंड है उसके खीर में कुछ तो मिला देती नींद टाइप का, और वो सो जाता है। और वो अपने जो भाभी का जो हस्बैंड है उसके साथ वो इंटीमेट होने के लिए वो जाती है, क्योंकि उसने भी अलग बंदी मतलब अपनी भाभी के साथ इंटीमेट हुई हुआ था जानबूझकर और सेटिस्फाई होने के लिए, तो वो भी अपने पति के सामने अपने भाभी के हस्बैंड के साथ इंटीमेट हो जाती है। तो इसी मिक्स फीलिंग की तरह ये Web Series यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए और बेल आइकॉन भी दबाइए, क्योंकि इससे हमें बहुत ही मोटिवेशन मिलती है आगे के वीडियोज़ और कंटेंट आपके सामने लाने के लिए। और ऐसे ही बहुत सारे कंटेंट के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए। कितना कितना टाइम लगता है सब्सक्राइब बटन दबाने के लिए, क्योंकि वही आपका प्यार उससे ही दिखेगा हमें। और ऐसे ही बहुत सारे चैनल की वीडियोस हमारे लिंक के डिस्क्रिप्शन में या हमारे चैनल पे अवेलेबल है, आप जाकर वहाँ पर देख सकते हो। And thank you for watching this video.